Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मखाने और Sama ke chaval का एकदम करारा करारा क्रिस्पी डोसा बनाने की रेसिपी। साथ में बनाएंगे हम चटनी और मसाले वाले आलू। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं डोसा बनाने की रेसिपी। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने लिए एक छोटा सा नारियल का टुकड़ा, जिसको मैंने ये छोटे छोटे पीस में काट लिया है। इसमें हम डालेंगे चार हरी मिर्च, थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली, दो चम्मच हम इसमें दही डालेंगे। दही का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, दही आप जरूर डालिएगा। इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार सेंधा नमक, क्योंकि हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको पीस लेंगे। ये देखिए चटनी बनके तैयार है, बहुत ही अच्छी लगती है ये खाने में। अब हम बनाएंगे मसाले वाले आलू। एक पैन में मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, थोड़े से करी पत्ते। अगर आप व्रत में जीरा और करी पत्ते नहीं खाते हैं तो आप इसमें नहीं डालिए। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने बारीक काट के डाला है। एक मिनट भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली। एक मिनट के लिए हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। अभी मैंने दो आलू को हाथों से मैश कर लिया है। आप चाहे तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट भी सकते हैं। इसको डाल के अच्छे से मिला लेंगे। एक मिनट हम इसे भूनेंगे। स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे। आधा चम्मच इसमें मैं काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे और एक मिनट अच्छे से भूनेंगे। जो भी चीज़ आप व्रत में नहीं खाते हैं वो आप इसमें नहीं डालिए। ये देखिए हमारे मसाले वाले आलू भी बनके तैयार हैं। इस अब बनाएंगे हम डोसा। डोसे के लिए मैंने ये एक कप मखाने लिए हैं और ये एक कप मैंने लिया है Sama ke chaval. मखानों को हम हल्का रोस्ट कर लेंगे क्योंकि हमें इसे पीस कर इसका पाउडर बनाना है। अगर हम इनको हल्का रोस्ट करके पीसेंगे तो बहुत ही अच्छा फाइन पाउडर बनके तैयार होगा। मखाने रोस्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं इनका कलर भी हल्का हल्का चेंज हो गया है। मैं आपको ये तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब मैंने ये लिया है ग्राइंडिंग जार। इसमें हम डालेंगे मखाने, एक कप Sama ke chaval. अब हम इनको पीस कर इनका फाइन पाउडर बना लेंगे। मखाने और Sama ke chaval को हमने पीस लिया है, एकदम फाइन पाउडर बन गया है इसका। ये देखिए एकदम आटे जैसा, ऐसा ही हमें पीसना होता है। अब हम इसको एक बड़े बर्तन में कर लेंगे।
अब हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच दही। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और इसको मिलाते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम एक पतला बैटर तैयार करना है हमें। पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ही मिलाएंगे इसमें, जिससे बैटर एकदम स्मूथ बनता है। अब हम इसको 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। 10 मिनट रेस्ट के बाद आपको अगर बैटर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो इसमें आप थोड़ा पानी और मिला के इसे पतला कर लीजिए। कंसिस्टेंसी इसकी ऐसी ही होनी चाहिए। हमें एकदम पतला बैटर बनाना है। अगर आप इसे गाढ़ा बनाएंगे तो डोसे एकदम मोटे मोटे बनेंगे। इसमें हम डालेंगे अब स्वाद अनुसार सेंधा नमक। इसको अच्छे से मिला लेंगे। इतने बैटर में छह डोसे बनके तैयार हो जाते हैं। आपको भी बैटर इतना ही पतला रखना है, तभी डोसे एकदम करारी करारी क्रिस्पी बनेंगे, पतले पतले। अब एक डोसा पैन लेंगे, इसे हम लगाएंगे थोड़ा सा घी। तवा एकदम तेज गर्म होना चाहिए और हम ऐसे बैटर को इसे साइड से डालते चले जाएंगे। पहले हमें किनारों से डालना शुरू करना है, फिर हम इसे ऐसे फैलाते जाएंगे बीच में। और जहाँ भी आपको लगे बैटर नहीं है आप उसको थोड़ा थोड़ा और डाल दीजिए। बैटर डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिए, जिससे डोसे करारे करारे बनेंगे। ऊपर से थोड़ा ड्राई हो जाए तो हम इस पर थोड़ा थोड़ा घी लगा देंगे। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं ये, बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस पर। बहुत ही ज़्यादा हल्के हल्के और करारे बने हैं, आप देख सकते हैं। खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये ठंडे होने के बाद भी थोड़े समय तक करारे रहते हैं। ये देखिए कितने हल्के हल्के बने हैं ये। ऐसे ही हम सारे डोसे बनाकर तैयार करेंगे। तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी हमें बैटर को डालना है और ऐसे किनारे से हमें डालना शुरू करना है। ऐसे ही हम बैटर फैलाते जाएंगे। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं ना, बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए दूसरा डोसा भी हमारा बनके तैयार है, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। जब आपका व्रत ना हो तब भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी बनाकर खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये। ये देखिए हमारे डोसे बनके तैयार हैं। मसाले वाले आलू और चटनी के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप भी एक बार इन्हें जल्दी से बनाइए और खाइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.